अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको baby boy kurta बनाना बताऊंगी, जिसके ऊपर मैंने धागे से और छोटे छोटे हाफ बीड्स लेकर डिज़ाइनिंग की है। तो चलें जी अपना काम स्टार्ट करते हैं। तो आज की इस वीडियो में सिर्फ मैं आपको बैन और पट्टी बहुत ही आसान तरीके से लगाना बताऊंगी और धागे की मदद से डिज़ाइनिंग करना बताऊंगी। अगर आपने फुल कुर्ते की stitching देखनी हो तो मैंने यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस डाली हुई हैं, आपने वहां से देखकर फुल कुर्ते की stitching कर लेनी है। तो ये मैंने अपने फ्रंट गले cutting कर लिया। फ्रंट गले की लंबाई मैंने 2.5 इंच से 2 लाइंस ऊपर रखी है और चौड़ाई 1.5 इंच से 2 लाइंस ऊपर रखकर अपने फ्रंट गले की cutting कर ली। ये kurta मैं 1.5 से 2 साल के बच्चे का बना रही हूँ, तो उस हिसाब से फ्रंट गले का माप बता रही हूँ मैं आपको। उसके बाद फ्रंट साइड पर मुझे बटन पट्टी लगानी है, तो उसके लिए 5.5 इंच पे मैंने निशान लगाया है और बिल्कुल दरमियान से मैंने कुर्ते को कट लगा लिया है। तो कुर्ते की फ्रंट साइड पर मुझे धागे की मदद से डिज़ाइनिंग करनी है, तो उसके लिए आपने बैन वाली साइड पर जहाँ पर आपने बैन लगाना है उस साइड से आपने हाफ इंच से 2 लाइन्स छोड़कर निशान लगा लेना है, ताकि जब हम बैन लगाएं तो हमारी डिज़ाइनिंग जो है वो बैन की सिलाई में ना चली जाए। तो इसलिए आपने हाफ इंच से 2 लाइन्स रख कर निशान लगा लेना है। उसके बाद बाजुओं वाली साइड से भी आपने जहाँ से आपने बाजू जोड़ने हैं उस साइड से आपने हाफ इंच से 2 लाइन्स ऊपर रख के निशान लगा लेना है। उसके बाद शोल्डर से इंची टेप रखेंगे और लंबाई में 8 इंच पे निशान लगाएंगे और जहाँ पर 8 इंच में लंबाई का निशान लगाए वहाँ पर स्केल रखेंगे और बिल्कुल पेन की मदद से सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। ये मैं पेन की मदद से इसलिए ड्रॉ कर रही हूँ ताकि जब हम सिलाई लगाएं तो बिल्कुल जो निश-, पेन के निशान लगे हुए हैं सिलाई बिल्कुल हमारी उनके ऊपर आए, ताकि हमारी सिलाई आगे पीछे ना हो। तो ये चौक की मदद से मैं आपको हाईलाइट भी करके दिखा देती हूँ। उसके बाद ये जो लाइन लगाई है उससे 1 इंच का फासला छोड़ेंगे चौड़ाई वाली साइड पर और एक निशान लगा लेंगे। अब जो ये निशान लगाया है वहाँ पर इंची टेप रखेंगे और लंबाई में 6.5 इंच पे निशान लगाएंगे और वहाँ पर भी स्केल की मदद से बिल्कुल एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब जो इस साइड पे जो आपने लाइंस लगाई हैं बिल्कुल सेम यही लाइंस कुर्ते की दूसरी साइड पर भी लगाएंगे। तो यहाँ से भी आपने गले वाली साइड से आपने हाफ इंच से 2 लाइंस ऊपर रखकर निशान लगा लेना है, फासला छोड़ना है और लंबाई में 8 इंच पे निशान लगाना है और बिल्कुल एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है स्केल की मदद से। अब ये जो लाइन ड्रॉ की है इससे इंची टेप रखेंगे और चौड़ाई में 1 इंच पे निशान लगाएंगे और जो 1 इंच पे निशान लगाया है वहाँ पर अब लंबाई में 6.5 इंच पे निशान लगाकर और स्केल की मदद से बिल्कुल सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो डिज़ाइनिंग करने के लिए ये मैंने धागा ले लिया है, ये आपको जेंट्स वाली शॉप से आराम से मिल जाएगा। तो ये शाइनिंग वाला धागा है जिससे अब मैं डिज़ाइनिंग कर रही हूँ। तो इस तरह धागे को मैं 5 दफ़ा डबल कर लूँगी, इससे ज़्यादा नहीं करना क्योंकि फिर सिलाई लगाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो आपने 5 दफ़ा ही इसको इस तरह डबल करना है और अब इसको फिरकी के अंदर भर लेना है।
और ऊपर से अब जो ऊपर नीचे है इसको कट लगाएंगे और इसको फिरकी को डब्बी के अंदर भर देंगे। अगर डिब्बी का पेज ज़्यादा टाइट है तो उसको आपने थोड़ा सा लूज़ कर लेना है ताकि हमारा धागा आराम से डिब्बी से निकल सके। अब इसको नीचे लगाएंगे मशीन के और ऊपर आपने बिल्कुल जैसा कपड़ा है वैसे ही नलकी लगानी है इसको और सिलाई लगाना है। ये सिलाई जो है मैं उल्टी साइड पर लगा रही हूँ कुर्ते की और जो डिज़ाइनिंग है धागे की वो नीचे वाली साइड पर आएगी, मतलब कुर्ते की सीधी वाली साइड पर आएगी। अब यहाँ पर हम सिलाई लगाकर यहाँ पर छोड़ेंगे जहाँ पर लंबाई में एट इंच पे निशान लगाए हैं। तो हमने ये जो चारों लाइंस ड्रॉ की हैं उन चारों पर इस तरह सिलाई रख कर लगा लेंगे। ये सिलाई मैं कुर्ती की उल्टी वाली साइड पर रख रही हूँ और जो हमारे डिज़ाइनिंग वाला धागा है वो नीचे वाली साइड पर आ रहा है। तो ये मैंने सिलाइयाँ लगा ली हैं। अब नीचे धागे की नीचे वाली साइड से आपने थोड़ा सा सुई की मदद से अच्छे से धागे को पक्का कर लेना है ताकि ये वक्त के साथ साथ खुल ना जाए, तो इसलिए आपने अच्छे से धागे की मदद से पक्का कर लेना है। तो ये मैंने बुकरम ले लिया, एक्स्ट्रा जेंट्स बुकरम है ये। ऊपर से इसका एक्स्ट्रा बुकरम cutting कर लेंगे। ये मैंने डबल फोल्ड कर लिया ताकि दोनों साइड्स की पट्टियाँ एक ही दफ़ा बुकरम cutting हो जाए। अब ये पट्टियों की चौड़ाई मैं हाफ़ इंच से टू लाइंस ऊपर रखकर निशान लगा रही हूँ। आप जिस एज के हिसाब से बना रहे हैं उस हिसाब से पट्टियों की चौड़ाई रखें। तो ये मैं हाफ़ इंच से टू लाइंस ऊपर रखकर पेन की मदद से निशान लगा लूँगी और लंबाई जो है बुकरम की वो मैंने सेवन इंच रखी है। अब ये जो निशान लगाए हैं बिल्कुल इनके ऊपर से ही इसको cutting करेंगे, आगे पीछे नहीं करना क्योंकि थोड़ी सी बुकरम आगे पीछे cutting हुई हुई तो आपकी पट्टियों में सफाई नहीं आएगी। अब बुकरम को दरमियान से भी अलहदा कर लेंगे ताकि हमारे पास दोनों साइड की पट्टियाँ आ जाएं। दोनों पट्टियों को आपने बिल्कुल सेम चौड़ाई रख कर cutting कर लेना है।
तो ये मैंने बुकरम की दोनों पट्टियों को दरमियान से अलहदा कर लिया है। अब हमें बड़ी पट्टी पर, मतलब जो हमारी ऊपर वाली पट्टी होती है, उस पर डिज़ाइनिंग करनी है ताकि मत से, तो उसके लिए लंबाई में फाइव इंच से वन पॉइंट ऊपर रख कर मैं एक निशान लगाऊंगी और एक थोड़ा सा फासला छोड़कर अब फिर लंबाई में फोर इंच से वन पॉइंट ऊपर रख कर निशान लगाऊंगी। और जो ये अब लंबाई में ये जो निशान लगाए हैं स्केल की मदद से नीचे वाली साइड तक हमें बिल्कुल सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। लाइन आपने बिल्कुल सीधी ड्रॉ करनी है क्योंकि सिलाई जो है हमारी बिल्कुल इनके ऊपर लगनी चाहिए। तो ये मैंने दोनों लाइंस ड्रॉ कर ली हैं। अब इस पट्टी को कपड़े के ऊपर चिपकाएंगे। साइड पर थोड़ा सा कपड़ा छोड़ना है और अच्छे से प्रेस की मदद से पट्टियों को ऊपर चिपका लेना है कपड़े के। नीचे से एक्स्ट्रा कपड़े cutting करेंगे। अब जो साइड पर थोड़ा सा कपड़ा छोड़ा है इसको बुकरम के ऊपर फोल्ड करेंगे, बुकरम की पट्टी के ऊपर, और अच्छे से प्रेस लगाएंगे। अब इस पट्टी को एक दफ़ा फिर इस तरह कपड़े पर पलटेंगे और अच्छे से प्रेस लगाएंगे।
और साइड पर थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़कर बाकी एक्स्ट्रा कपड़े को cutting कर देंगे। तकरीबन टू पॉइंट्स आपने इंची टेप पर रख कर आपने थोड़ा कपड़ा छोड़ना है और बाकी एक्स्ट्रा कपड़े को साइड से cutting कर लेना है। अब उसके बाद दूसरी साइड वाली पट्टी को चिपकाएंगे, साइड पर थोड़ा सा कपड़ा छोड़ेंगे। अब ये जो थोड़ा सा साइड पर कपड़ा छोड़ा है इसको प्रेस की मदद से बुकरम के ऊपर अच्छे से मोड़ेंगे। अब इस पट्टी को एक दफ़ा फिर पलटेंगे और अच्छे से प्रेस लगाकर साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा cutting कर देंगे। दोनों पट्टियाँ आपने बिल्कुल सेम ही बनानी हैं। तो ये देखें थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ा है, बाकी एक्स्ट्रा कपड़े को cutting कर लिया। अब इस तरह इस पट्टी को खोल लेंगे, बुकरम को ऊपर ले आएंगे और सिलाई लगाएंगे। फिरकी में मैंने वही शाइनिंग वाला धागा भरा है, तो यहाँ तक अब सिलाई को लगाकर छोड़ देंगे। अब दूसरी जो लाइन है उस पर भी सिलाई लगा लेंगे। सिलाई को लगाते हुए आपने नीटनेस का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। अब ये जो सिलाइयाँ लगाई हैं इनको अब सुई की मदद से हम ऊपर से थोड़ा सा पक्का कर लेंगे ताकि ये हमारी सिलाई जो है वो खुल ना जाए। तो इसलिए आपने शुरू से थोड़ा सा सुई की मदद से सिलाई लगा लेनी है अच्छे से, क्योंकि नीचे वाली साइड से हमारा फोल्डिंग होगा तो वो सिलाई के मार्जिन में चले जाएगा, लेकिन ऊपर से आपने सुई की मदद से अच्छे से इनको पक्का कर लेना है धागे को। अब सबसे पहले हमें छोटी पट्टी लगानी है तो उसको तैयार करेंगे। इस तरह इसको खोल लेंगे और जो बंद वाली साइड है उस साइड से इस तरह लाइन ड्रॉ करेंगे और इसको इस तरह ऊपर वाली साइड पर लेके जाएंगे। इस तरह निशान लगाने के बाद अब ये अच्छे से सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर दो तीन दफ़ा अच्छे से। अब सिलाई को बचाते हुए आपने अंदर से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको cutting कर लेना है और अटका से तिरछे कट लगाने हैं ताकि जब इनको सीधी साइड पर मोड़े पट्टी को तो इसमें झोलना पड़े। अब इस पट्टी को वैसे ही मोड़ कर सीधा कर लेंगे जिस तरह हमने बनाई थी, अच्छे से सेट कर लेंगे। अब बड़ी जो पट्टी है जिस पर हमने डिज़ाइनिंग किया उसको भी सेम इस तरह खोल लेंगे और बुकरम के ऊपर इस तरह पेन की मदद से निशान लगाएंगे। बंद वाली साइड से आपने लगाने हैं ये निशान और ऊपर की तरफ लेके जाने हैं। यहाँ पर भी अच्छे से दो तीन दफ़ा सिलाई लगा लेंगे और सिलाई को बचाते हुए अंदर से एक्स्ट्रा कपड़ा cutting कर देंगे और इसमें छोटे छोटे कट लगा देंगे। अब इस पट्टी को भी वैसे ही सेट कर लेना है जिस तरह हमने पहले बनाई थी, सीधी वाली साइड पर अच्छे से मोड़ कर। अब जो हमारी पट्टियों की बंद वाली साइड है उस साइड पर किनारी पर सिलाई लगाएंगे।
अब सबसे पहले हम छोटी पट्टी लगाएंगे कुर्ते को, तो इस तरह पट्टी को खोलेंगे और नीचे वाली साइड से आपने कुर्ते की मतलब अंदर वाली साइड से इस पट्टी को रखना है और ऊपर से रखकर सिलाई लगानी है। सिलाई में आपने मशीन के एक पैर का फासला ही सिलाई में जाना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं देना। दोनों साइड से सिलाई के मार्जिन का फासला बिल्कुल बराबर रखना है, तब हमारी पट्टियाँ ऊपर नीचे आएंगी, वरना आगे पीछे हो जाएंगी। अब जहाँ तक कट है वहाँ तक आपने सिलाई लगा लेनी है और अगर नीचे से पट्टी एक्स्ट्रा है तो उसको cutting कर देना है। अब इस पट्टी को ऊपर वाले साइड पर मोड़ेंगे और अच्छे से सेट कर कर ऊपर से सिलाई लगाएंगे। अब हम कुर्ते को बड़ी वाली पट्टी लगाएंगे। उस पट्टी को भी आपने नीचे वाली साइड से कुर्ते के रख कर लगाना है इस तरह और ऊपर से सिलाई लगानी है। यहाँ से भी मशीन के एक पैर का फासला ही आपने सिलाई के मार्जिन में देना है। अगर थोड़ा सा भी मशीन का फासला कपड़े का आपने थोड़ा सा भी ज़्यादा आगे पीछे दिया तो हमारी दोनों पट्टियाँ ऊपर नीचे नहीं आएंगी। इसके भी कट तक सिलाई लगा लेना है और सिलाई से नीचे नीचे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इस पट्टी का आपने अंदर वाली साइड से इसको cutting कर लेना है ताकि हमारी पट्टी जब ऊपर वाली साइड पर मुड़े तो इसमें झोल ना पड़े। तो इस तरह बुकरम के साथ थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ना है और बाकी एक्स्ट्रा कपड़े को पट्टी के अंदर की साइड से cutting कर देना है। अब इस पट्टी को ऊपर वाली साइड पर मोड़ना है और ऊपर अच्छे से सिलाई लगा लेनी है। अब यहाँ तक लाने के बाद आप अब, अब अपने मशीन की सुई आपने ऊपर कर लेनी है और दोनों पट्टियों को अच्छे से ऊपर नीचे सेट करना है और बिल्कुल बराबर सेट करके ऊपर नीचे रखना है। नीचे से पट्टी को ऊपर वाली साइड पर मोड़ लेंगे और ऊपर से रखकर सिलाई लगाएंगे। अब यहाँ से सिलाई को एक दफ़ा मोड़ेंगे और यहाँ पर सिलाई को अब आपने ख़त्म कर लेना है। उसके बाद आपने अपना पूरा kurta तैयार कर लेना है। तो ये मैंने पूरा तैयार कर लिया है। उसके बाद हम इसमें बैंड लगाएंगे। तो उसके लिए बैक गले cutting करनी है। तो बैक गले की cutting आपने इतनी करनी है जितना शोल्डर्स की सिलाई में कपड़ा गया है उतना ही आपने इसको cutting करना है, या फिर हाफ इंच से वन पॉइंट कम रख कर लंबाई आपने बैक गले की cutting कर लेनी है, इससे ज़्यादा नहीं करनी।
उसके बाद इंची टेप से आपने अच्छे से इसको माप कर लेना है और अच्छे से माप कर लेने के बाद जितना भी आए उससे वन इंच आपने कम रख लेना है, क्योंकि जब भी हम बैन लगाते हैं जितना भी आ रहा होता है तो बैन हमारा बड़ा हो जाता है, तो इसलिए जितना भी आए उससे वन इंच आपने कम रख लेना है। तो मेरा ट्वेल्व इंच आया है तो इससे मैं वन इंच कम रख लूँगी, तो इलेवन इंच की मैं बुकरम cutting करूँगी और जब हम लगाएंगे तो वो पूरा होकर आ जाएगा। तो ये मैंने बुकरम ले लिया है जिससे हम बैन cutting करेंगे। इसको इस तरह डबल फोल्ड करेंगे। अब जो हमने गले का माप किया था वो इलेवन इंच आया था, तो इलेवन का हाफ़ कर लेंगे क्योंकि ये बुकरम हमने डबल फोल्ड कर ली है। तो इलेवन का हाफ फाइव पॉइंट फाइव आएगा, तो फाइव पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाएंगे बुकरम की चौड़ाई पर। उसके बाद नीचे वाली साइड से लंबाई में टू पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाएंगे। अब ये जो निशान लगाया है इसको इस तरह नीचे वाली साइड पर हल्की हल्की गोलाई देंगे। ये जो निशान लगाया था अब उस पर इंची टेप रखेंगे और हाफ इंच से टू लाइंस ऊपर रखकर ऊपर वाली साइड पर निशान लगाएंगे। अब जो ऊपर वाली साइड पर निशान लगाए हैं उनको भी इस तरह आपस में मिला देंगे। यहाँ से बैन को नीचे से ऊपर की तरफ हल्की सी शेप देनी है और बैन को cutting कर लेना है। बैन cutting करने के बाद एक दफ़ा फिर आपने अच्छे से कुर्ते के साथ रख के चेक कर लेना है कि कहीं ज़्यादा बड़ा तो नहीं है। अगर बड़ा हो तो इसको cutting कर लेना है। अगर थोड़ा बहुत कम हो रहा हो तो कोई मसला नहीं है, क्योंकि ये हम ये बैन लगाएंगे तो ये पूरा हो जाएगा, लेकिन ज़्यादा कम ना हो, तकरीबन वन इंच कम हो रहा हो तो खैर है, इससे ज़्यादा कम ना हो। अब इसके बाद ये मैंने पीस ले लिया जिसको इस तरह डबल फोल्ड करेंगे और अच्छे से प्रेस लगा लेंगे। अब बैन को इसके ऊपर रखेंगे। बैन की अंदर वाली साइड, गोलाई वाली जो साइड है वो कपड़े की बंद वाली साइड पर रखेंगे और अच्छे से ऊपर रखकर प्रेस लगाएंगे। प्रेस लगाने के बाद नीचे से एक्स्ट्रा कपड़ा cutting कर देंगे। तकरीबन हाफ इंच कपड़ा छोड़ेंगे, बाकी एक्स्ट्रा कपड़े को cutting कर देंगे। अब इस पैन पर भी हमने डिज़ाइनिंग करनी है तो उसके लिए निशान लगाएंगे। दोनों साइड पर वन वन इंच के निशान लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर हमने डिज़ाइनिंग नहीं ड्रॉ करनी। अब बुकरम के ऊपर इंची टेप को रखेंगे और नीचे से और ऊपर से टू टू पॉइंट्स का फासला छोड़कर दरमियान में आपने इस तरह दो लाइंस लगा ले, दो लाइंस के निशान लगाते जाना है। अब इन निशान को आपस में मिलाकर एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है ताकि जब हम सिलाई लगाएं तो हमारी सिलाई बिल्कुल आगे पीछे ना हो बल्कि लाइन के ऊपर आए। अब जो हमने वन वन इंच के दोनों साइड पर बुकरम के निशान लगाए लगाए थे वहाँ से इंची टेप रखेंगे और फिर एक दफ़ा वहाँ से इंची टेप रख के ऊपर वाली साइड पर वन इंच का निशान लगाएंगे क्योंकि एक लाइन हमने उससे छोटी रखनी है। तो ऊपर वाले निशान को भी इस तरह पेन की मदद से आपस में मिला देंगे।
अब इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाते हुए जो हमने बैन का कपड़ा डबल किया था उसको इस तरह खोल लेना है। उसके बाद दोनों साइड से आपने धागे को सुई की मदद से अच्छे से पक्का कर लेना है ताकि ये खोल ना जाए। अब बैन जो साइड पे तकरीबन हाफ हाफ इंच कपड़ा छोड़ा था, इसको बैन के ऊपर मोड़ेंगे और ऊपर से रखकर सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई आपने नीटनेस से लगानी है क्योंकि जब ये बैन के ऊपर नज़र आएगी तो मशीन के एक पैर का फासला छोड़कर आपने ये सिलाई लगा लेनी है। अब इस बैन को वैसे ही डबल फोल्ड कर लेंगे जिस तरह हमने बनाया था। अब बिल्कुल बैन के साथ साथ सिलाई लगाएंगे। शुरू से आपने दो तीन दफ़ा अच्छे से मोड़ लेना है सिलाई को ताकि शुरू से सिलाई खुल ना जाए। और अब बुकरम के बिल्कुल साथ साथ सिलाई लगा लेनी है। अब बुकरम के साथ साथ आपने थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ना है और बाकी एक्स्ट्रा कपड़े को cutting कर देना है। अब ये जो थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ा है इसमें हल्के हल्के तिरछे कट लगा देंगे। कट लगाने के बाद आपने इस बैन को सीधी वाली साइड पर मोड़ लेना है और अच्छे से प्रेस कर लेना है। ये जो बैन का एक्स्ट्रा ये कपड़ा है जो हमने सिलाई में देना है, इसको आपने थोड़ा थोड़ा छोड़ना है, बाकी एक्स्ट्रा कपड़े को आपने cutting कर लेना है। अब बैन को जो है कुर्ते की अंदर वाली साइड से पट्टी से रखे लगाना शुरू करेंगे। बैन को आपने कुर्ते के अंदर वाली साइड से रखना है, बाद में हम इसको सीधी वाली साइड पर मोड़ेंगे, मतलब पट्टी के ऊपर मोड़ देंगे। तो इसलिए आपने शुरू से पट्टी से रखते हुए इस बैन को लगाना है। मशीन के एक पैर का फासला आपने सिलाई के अंदर देना है। और दूसरी पट्टी तक लगा कर ले आना है इस बैन को। अब इस बैन को पट्टियों के ऊपर इस तरह सीधी वाली साइड पर मोड़ेंगे, अच्छे से सेट करेंगे। और ऊपर से रखकर सिलाई लगाएंगे। जिस तरह गोलाई में बैन बना हुआ है आपने बिल्कुल वैसी ही सिलाई लगानी है। अब बैन की ऊपर वाली साइड पर सिलाई को आपने मोड़कर सिलाई लगा लेनी है, बैन के ऊपर वाली साइड पर भी। अब यहाँ पर लाने के बाद आपने अपनी सिलाई को ख़त्म कर देना है।
उसके बाद ये मैंने छोटे छोटे हाफ़ बीड्स ले लिए हैं जिनको धागे के मुँह के आगे लगा लेंगे। और बटन पट्टी के अंदर मैं टिच बटन लगाऊंगी और ऊपर फैंसी बटन लगा लूँगी। तो जी गाइस, हमारा kurta बनकर तैयार हो चुका है। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिल वक्त के लिए अल्लाह हाफिज़।